नमस्ते दोस्तों, आज हम बनाएंगे साबूदाना से बर्फ़ी। और इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए देखते हैं। इसके लिए हमें चाहिए साबूदाना, चीनी और ड्राई फ्रूट, देसी घी और हमें चाहिए दूध। अब साबूदाना को मैं मिक्सी में डाल के इसको बारीक पाउडर बना लूँगी, फाइन पाउडर इसका बिल्कुल। ठीक है, अभी मैं आपको पीस के दिखाती हूँ इसको। देखो ये पिस गया है पाउडर, बिल्कुल दरदरा सा पाउडर है इसका, अच्छा फाइन। अभी मैं कढ़ाई में घी डालूँगी। कढ़ाई में मैंने डाला है दो चम्मच घी, दो चम्मच। ये ये वाली चम्मच से डाला है जिससे हम खाना खाते हैं, वही चम्मच यूज की है, उससे मैंने दो चम्मच घी डाला है इसमें। अब भी आप भी ऐसे ही डाल लें। अब इसमें मैं डाल दूँगी जो मैंने पाउडर बनाया है साबूदाने का, वो पाउडर मैं इसमें डाल दूँगी। ये मैंने इसमें डाल दिया है और इसको चलाते हुए हम इसको फाइव से सिक्स मिनट तक भून लेंगे। हमें इसका कलर चेंज नहीं होने देना है, बस जब तक इसमें खुशबू आए तब तक ही भूनना है, क्योंकि बर्फ़ी का कलर सफ़ेद, बर्फ़ी का कलर सफ़ेद होना चाहिए। ये रेड नहीं बनानी है हमें बर्फ़ी। ये कल शिवरात्रि है, उसके व्रत रखेंगे सब, तो उसके लिए मैं बना रही हूँ। ये मैंने शिवरात्रि से एक दिन पहले बनाई है। अब देखो इसको दो तीन मिनट हो गए हैं भुनते हुए। ये काफ़ी दरदरा सा हो गया है भुन के, करारा सा। अभी मैं इसमें ड्राई फ्रूट डाल दूँगी थोड़े से, बादाम और काजू। इसके साथ ये भी भुन जाएंगे तो अच्छा हो जाएगा, थोड़ा टेस्ट अच्छा आ जाता है। अभी मैं इसको दो तीन मिनट और भूनूंगी। देखो दो तीन मिनट के बाद आप देखो इसका थोड़ा घी ज़्यादा गर्म होने की वजह से घी अलग होने लगा है इसमें से, इसका मतलब है ये भुन गया है। बस अब हमें और नहीं भूनना है इसको, ठीक है। अब हम इसको अलग प्लेट में निकाल के रख देंगे। मैंने कर दी है गैस ऑफ। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लूँगी। देखो अब मैं इसको प्लेट में ट्रांसफ़र कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। वो हो गया है। अब उसी कढ़ाई में मैं कढ़ाई रखूँगी। इसी कढ़ाई में मैं दूध, ये एक गिलास तो ये है और थोड़ा सा और डालूँगी मैं। ये आधा लीटर दूध है और ये दूध कच्चा ही है, इसकी मलाई उतरी हुई नहीं है। आप पैकेट का भी ले सकते हैं।
ये चीनी हम दूध में डालेंगे जब दूध में बॉईल आ जाएगा। अब दूध में बॉईल आ गया है, अब हम इसमें चीनी डाल देते हैं। चीनी डालने के बाद हम इसको चलाते हुए थोड़ा और पकाएंगे। अब चीनी डालने के बाद मैं इसको चला रही हूँ। अच्छा थोड़ा गाढ़ा सा हो जाएगा। ज़्यादा भी नहीं चलाना है, पाँच से सात मिनट में ही ये अच्छा हो जाता है। और हम जब अभी इसको भी डाल देंगे इसमें ही, अब तब तक हम इसमें घी लगा लेते हैं। जैसे आप बर्फ़ी बनाते हो तब भी थाली में ग्रीस करते हो घी से, तो ऐसे ही है। देखो अब ये गाढ़ा हो गया है। अब मैं इसमें दो चम्मच मलाई डालूँगी और मलाई के साथ ही मैं साबूदाना डाल दूँगी, मलाई के तुरंत बाद। आप भी ऐसा ही करें, क्योंकि ये जब मैंने इसमें साबूदाना डाला तो मेरी वीडियो इस बंद थी, मैं उसे कवर नहीं कर पाई। कभी आप सोचें कब साबूदाना डालना है, कब डालना है, तो अभी मैं इसको चला, अब साबूदाना डाल दो इसमें, ठीक है। अब देखो मैंने इसमें साबूदाना डाल दिया है। ये साबूदाना डालने के बाद गाढ़ा हो गया है। वीडियो बंद हो गई थी, पता नहीं किस तरह मैं देखो थाली खाली है तो मैंने सारा डाल दिया इसमें। आप भी इसी समय पर डालें, जब मलाई डालें तभी साबूदाना भी डाल दें और डालने के बाद इसको कंटिन्यू चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे लग जाएगा। और नीचे लग जाएगा तो फिर बर्फ़ी का टेक्सचर बिगड़ जाएगा, रेड हो जाएंगी वो, टेस्ट नहीं आएगा उसमें। और ये बिल्कुल व्रत का खाना है, आप बनाएं और कल शिवरात्रि के मौके पर इसे खाएं। देखो अब ये जैसे जैसे गाढ़ा होगा वैसे वैसे कढ़ाई छोड़ देगा। कढ़ाई छोड़ने का मतलब है इसमें से घी सेपरेट हो जाएगा, ये कढ़ाई से चिपकेगा नहीं। देखो अभी भी मैं इसको दो मिनट और चलाऊंगी। दो मिनट के बाद आप इसका देखना, ये बिल्कुल ही कढ़ाई को चारों तरफ से छोड़ देगा, इसमें से घी सेपरेट हो जाएगा। तब हम इसको जमाएंगे प्लेट में। ऐसे ही चलाते हुए ही करना है हमें ये सारा प्रोसेस, इसको छोड़ना नहीं है। अगर छोड़ देंगे तो नीचे चिपक जाएगा ये, और चिपकने के बाद तो फिर इसका बेस ख़राब हो जाएगा। तो आप इसको ऐसे ही चलाते रहें, क्योंकि पाउडर फॉर्म में हमने इसमें डाला था साबूदाना, तो वो जल्दी गाढ़ा हो जाता है। जैसे खीर गाढ़ी हो जाती है साबूदाने की, ऐसे ही ये बर्फ़ियों का भी है। थोड़ा चलाते हुए ही इसको आप करें। देखो अभी कितना गाढ़ा हो गया ये, मैं इसे जब से कंटिन्यू चला रही हूँ, मुझे पाँच से छः मिनट का टाइम लगा। देखो अभी ये एकदम घूम रहा है, तो इसने घी छोड़ दिया है, घी सेपरेट हो गया है इसमें से। अब ये जमाने की स्थिति में है। अब हम इसको देखो, ये अपने आप ही नीचे रपट के आ गया है पूरा पूरा बैटर।
अभी मैं इसकी चम्मच की मदद से इसको फैला दूँगी पूरी थाली में पतला पतला। और जमने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अब आठ से दस मिनट में ही अच्छा सेट हो जाएगा। और अगर आपका ऐसा लगता है कि आपका पतला हो गया है कुछ या थोड़ा सा भाई ढीला है तो आप उसको फ्रिज में रख सकते हैं, फ्रिज में रख के सेट कर लेना। और ये एक बहुत अच्छी मिठाई है व्रत के लिए, आप बनाएं और आज शिवरात्रि के मौके पर खाएं। वीडियो तो मैंने एक दिन पहले शूट किया है ये, लेकिन आपको मिलेगा ये वीडियो शिवरात्रि के दिन। अब मैं इस पर बादाम डाल रही हूँ। आप कटे हुए बादाम अच्छे से लगा लें इस पर। एक था कटोर, अभी मैं इस पर एक कटोरी में, कटोरी के ऊपर मैंने घी लगा रखा है ये देसी, इससे थोड़ा दबा दूँगी ताकि बादाम इसमें अंदर तक दब जाएं और निकले ना जब हम इसको काटें। और देखो ये चिपक नहीं रहा है कटोरी के बिल्कुल भी, कटोरी एकदम क्लियर निकलेगी। अभी आप देखना, देखो कटोरी बिल्कुल साफ़ है। और अब दस मिनट हो गए हैं इसे, अब आप इसको कट कर सकते हैं। देख रहे हैं आप कितनी इजी कट रहा है ये। आप एक बार इसे बना के देखिए, इतनी टेस्टी मिठाई है ये, बच्चे एकदम पसंद करेंगे इसको खाना और मुंह में जाते ही घुलने वाली। मैं इसके चाकोर पीस काट रही हूँ, आपका जैसे मन करे आप वैसा काटना। आप पर इसे बनाए ज़रूर। इसमें पूरा, पूरी मिठाई बनने में मुश्किल से आधे घंटे का टाइम लगता है। देखो कितनी अच्छी बर्फ़ी बनी है। इसमें कोई मावा नहीं डाला हमने, कोई चाशनी नहीं बनाई है, कुछ नहीं किया है। देखो कितनी अच्छी मिठाई बन के तैयार हुई है व्रत के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको इसे प्लेट में लगा के दिखाती हूँ। प्लीज़ प्लीज़ आप इसे ट्राई करें, बनाएं और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें कि आपने इसे बनाया तो ये कैसी बनी। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को शेयर करें। नमस्ते फ्रेंड्स।